हाय एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का फिर से एक नए वीडियो में।
और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।
क्या बोला तूने?
फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि अगर आपके iPhone में कॉल ऑटोमेटिक रिसीव हो जाता है तो आप उसे कैसे ठीक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें एंड वीडियो को लाइक जरूर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम आपको कॉल लगा के दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स, आपने देखा मैंने मोबाइल को टच भी नहीं किया हूँ और ऑटोमेटिक कॉल रिसीव हो गया। तो चलिए इसे सही करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको iPhone में लॉक खोल लेना है, अगर आपके फ़ोन में लॉक होगा तो। सबसे पहले सेटिंग्स पे जाएंगे, उसके बाद एक्सेसिबिलिटी पे जाएंगे, उसके बाद टच पे जाएंगे एंड थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो कॉल ऑटो राउटिंग मिलेगा आपको, उस पे जाना है। एंड यहाँ पे दिखेगा आपको Auto answer calls, तो आपको इस पर क्लिक करना है। एंड उसके बाद देख सकते हैं ये Auto answer calls जो ऑन है, हमें इसे ऑफ कर देना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ से आप इजीली ऑफ कर सकते हैं इसे। तो चलिए मैं आपको फिर से कॉल करके दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, आपने देखा मैं कॉल किया हूँ दूसरे फ़ोन पे, लेकिन कॉल जो है ऑटोमेटिक रिसीव नहीं हुआ और हमने जब रिसीव किया इस कॉल को तभी ये कॉल रिसीव हुआ। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताएं
मैं नहीं बताऊंगा।
एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखें।